Very very good morning my dear students. Lesson 2 के वीडियो लेक्चर में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए यहाँ से देखते हैं the question whether the possession of a good memory. प्रश्न यह उठता है कि एक गुड मेमोरी, एक अच्छी स्मृति का पोजेशन मतलब होना, इज ऑल टुगेदर मतलब पूरी तरह से डिजायरेबल मतलब उचित है, हैज ऑफन बीन डिस्कस्ड, इसके बारे में हमेशा बहस हुआ है। यानी कि प्रश्न यह है कि एक अच्छी स्मृति का होना पूरी तरह से उचित है या नहीं, इसके बारे में प्रायः विचार विमर्श किया जाता है। And men with fallible memories, और वैसे लोग जिनकी मेमोरीज यादाश्त बहुत फॉलिबल मतलब कमजोर होती है, have sometimes try to make out a case for their superiority. कभी कभी वो लोग अपनी श्रेष्ठता को प्रदर्शित करने के लिए अच्छा काम कर जाते हैं। यानी कि जिन लोगों की यादाश्त बहुत ही कमजोर होती है, कभी-कभी अपनी श्रेष्ठता को बहुत अच्छी तरह से वो प्रदर्शित कर देते हैं। ए मैन दे से, उनके अनुसार एक व्यक्ति who is a perfect remembering machine, जो पूरी तरह से एक रिमेम्बरिंग मशीन मतलब यादाश्त जिसकी बहुत तेज हो या जो हर बातों को लगभग याद कर लेता हो, is seldom a man of the first intelligence, वह बहुत ही कम, सेल्डम मतलब बहुत कम या नाम मात्र के लिए, फर्स्ट इंटेलिजेंस मतलब प्रथम बुद्धिमत्ता का व्यक्ति माना जाता है। एंड दे कोट, और वे लोग कहते हैं, वेरियस केसेज, बहुत से ऐसे मामले हैं ऑफ चिल्ड्रेन, बच्चों के, आर मेन या फिर उन व्यक्तियों के, हु है मार्वेलस मेमोरी, जिनकी यादाश्त बहुत अच्छी थी या जिनकी अद्भुत स्मृतियां थीं, and who yet had no intellect to speak of, उनके पास कहने मात्र की भी इंटेलेक्ट मतलब बुद्धिमत्ता नहीं थी। आई इमेजिन, मैं कल्पना करता हूँ, हाउ एवर मतलब तो भी मैं कल्पना करता हूँ, that on the whole the great writers and the great composers of music have been men with the exceptional powers of memory.
मैं कल्पना करता हूं कि जो महान लेखक है या फिर महान संगीतज्ञ हैं, उनकी जो यादाश्त है एक्सेप्शनल पावर्स मतलब बहुत ज्यादा है, या फिर उनकी यादाश्त अद्भुत है। The poets I have known, जिन कवियों के बारे में मैं जानता हूँ, हैव हैड बेटर मेमोरीज, उनके पास अच्छी यादाश्त है, देन द स्टॉक ब्रोकर्स, उन दलालों की अपेक्षा I have known, जिन्हें मैं जानता हूँ। यानी कि जिन कवियों को मैं जानता हूँ उनकी यादाश्त उन दलालों की अपेक्षा बहुत बेहतर है जिन्हें मैं जानता हूँ। Memory indeed is half the substance of their art. वास्तव में जो यादाश्त है उनके कला का आधा सबस्टेंस मतलब तत्व है। ऑन द अदर हैंड मतलब दूसरी तरफ, statesmen seem to have extraordinary bad memories. जो स्टेटमेंट मतलब जो राजनीतिज्ञ होते हैं उनकी जो यादाश्त होती है वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरीली मतलब अत्यंत खराब होती है। Let two statesmen attempt to recall the same event. लेखक कहता है कि यदि दो राजनीतिज्ञों को एक ही घटना को याद करने के लिए कहा जाए या फिर एक ही घटना का वर्णन करने के लिए कहा जाए, व्हाट हैपेंड फॉर एग्जाम्पल, उदाहरण के लिए व्हाट हैपेंड मतलब क्या हुआ, एट सम कैबिनेट मीटिंग, किसी एक कैबिनेट मीटिंग मतलब मंत्रिमंडल में, किसी मंत्रिमंडल की सभा में क्या कुछ घटित हुआ, यदि उनसे ये पूछा जाए, एंड ईच ऑफ देम, और उसमें से प्रत्येक राजनीतिज्ञ विल टेल यू, आपको यह बताएगा दैट की द अदर्स स्टोरी, जो दूसरे की कहानी है, इज सो इनएक्यूरेट, वह इतनी गलत है, that either he has a memory like a sieve, या फिर वह एक सीव मतलब छलनी के समान उसकी यादाश्त है, or is an audacious perverter of the truth. देखिए ऑडेसियस का मतलब हो जाएगा साहसी, परवर्टर मतलब जो किसी वस्तु को तोड़ मरोड़ कर पेश करता है, तो वह आपसे यही बताएगा कि जो दूसरे की यादाश्त है वो या तो छलनी के समान है या फिर वह सत्य को तोड़ मरोड़ कर आपके सामने पेश करने की कोशिश कर रहा है। द फ्रीक्वेंसी मतलब वह बारंबारता, विथ विच जिसके साथ द फैक्ट्स यह तथ्य है, इन द ऑटोबायोग्राफीज की आत्मकथाओं में, and and speeches of statesmen या फिर राजनीतिज्ञों के भाषण में आर चैलेंज, वह पूरी तरह से चुनौती देते हैं और सजेस्टेड मतलब सुझाव देते हैं that the world has not yet begun to produce ideal statesman, कि इस संसार में आदर्श राजनीतिज्ञ ने अभी तक जन्म नहीं लिया है।
Men who like great poets, वैसे व्यक्ति जो महान कवियों के समान है, have the genius of memory, उनकी जो यादाश्त है बहुत ही जीनियस है, बहुत ही आदर्श है, and of the intellect combined, और उसमें उनकी इंटेलेक्ट मतलब बुद्धिमत्ता का मिलन हुआ है। एट द सेम टाइम, उसी समय, ordinarily good memory is so common, एक साधारण रूप से, ऑर्डिनरीली मतलब साधारण रूप से अच्छी यादाश्त इतनी सामान्य बात होती है, दैट वी रिगार्ड, हम लोग मानते हैं, a man who does not possess it, जो इसको नहीं रखता है, पजेस का मतलब रखना, इट एज एक्सेंट्रिक, उसको हम सनकी मानते हैं। I have heard of a father, मैंने एक ऐसे पिता के बारे में सुना है, who having offer to take the baby out in a perambulator. Perambulator का मतलब होता है बच्चा गाड़ी, जो अपने बच्चे को बच्चा गाड़ी में लेकर के बाहर घुमाने के लिए जाता है। वाज टेम्पटेड, टेम्पटेड का मतलब होता है आकर्षित हो जाना, बाय द सनी मॉर्निंग मतलब धूप वाले सुबह में, टू पॉज मतलब रुक जाता है, ऑन हिज जर्नी यानी कि अपनी यात्रा को रोक लेता है, एंड स्लीप और घुस जाता है इनटू ए पब्लिक हाउस, एक पब्लिक हाउस मतलब शराब घर में, for a glass of beer, एक ग्लास बियर पीने के लिए, लीविंग द पेराम्बुलेटर आउटसाइड, और क्या करता है कि बच्चा गाड़ी को बाहर छोड़ देता है। ही डिसअपियर्ड, वह गायब हो जाता है, through the door of the saloon bar, वह शराब पीने के बाद में पिछले दरवाजे से, सैलून बार मतलब पिछले दरवाजे से वह गायब हो जाता है। ए लिटिल लेटर, कुछ देर के बाद में, his wife had to do some shopping, उसकी पत्नी को कुछ खरीदारी करनी होती है, which took her past the public house, और वह उस शराब घर के सामने से ही निकलती है, वेयर टू हर हारर, जहां पे वह बहुत ज्यादा भयभीत हो जाती है, she discovered her sleeping baby, जब वह वहां पे अपने सोते हुए बच्चे को देखती है, indignant at her husband's behaviour, अपने पति के व्यवहार पर बहुत ज्यादा, इंडिग्नेंट मतलब क्रोधित होते हुए, she decided to teach him a lesson, वह निर्णय करती है उसे टीच ए लेसन मतलब सबक सिखाने के लिए। She wheeled away the perambulator, वह बच्चा गाड़ी को लेकर चली जाती है, पिक्चरिंग टू हरसेल्फ, और अपने मन में यह पिक्चरिंग मतलब तस्वीर बनाते हुए, हिज टेरर मतलब उसके भय की, यानी कि अपने पति के भय की, when he would come out and find the baby gone, कि जब वह आएगा और उसे यह मालूम चलेगा कि उसका बच्चा गायब हो गया है तो कितना भयभीत हो जाएगा। शी अराइव्ड होम, वह घर पहुंचती है, एंटीसिपेटिंग, एंटिसिपेटिंग मतलब यह अनुमान लगाते हुए या कल्पना करते हुए, विथ एंग्री रिलीज, एंग्री मतलब क्रोधित, रिलीज मतलब भावनाओं से, अपने क्रोधित भावनाओं से यह उम्मीद करते हुए कि the white face and quivering lips that would soon appear, वह यह सोचती है कि जब उसका पति आएगा और उसे बच्चा नहीं मिलेगा तो बहुत ज्यादा भयभीत हो जाएगा, और जब उसका पति घर पे आएगा तो उसका जो चेहरा है वो व्हाइट मतलब सफेद पड़ गया होगा, एंड क्विकरिंग लिप्स और उसके होठ कांप रहे होंगे, दैट वुड सून अपियर मतलब इस तरह से वह आएगा विद द न्यूज इस समाचार के साथ, that the baby had been stolen कि बच्चा चोरी हो गया। What was her vexation, vexation का मतलब होता है कष्ट, मतलब कितने कष्ट की बात थी। However when just before lunch her husband came in smiling cheerfully and asking, जब उसका पति लंच के पहले मुस्कुराते हुए और प्रसन्नतापूर्वक घर आया, एंड आस्किंग मतलब यह कहा, वेल माय डियर मतलब प्रिय, what is for lunch today, आज लंच में क्या बना है। Having forgotten all about the baby, वह पूरी तरह से अपने बच्चे के बारे में भूल चुका था। And the fact that he had taken it out with him, और यह तथ्य भी भूल चुका था कि वह अपने साथ उस बच्चे को ले गया था। How many men below the rank of a philosopher, एक दार्शनिक के श्रेणी के नीचे कितने ऐसे व्यक्ति हैं जो इस प्रकार के एब्सेंट माइंडेडनेस एज दिस मतलब इस प्रकार के बी स्मृति वाले होंगे। मोस्ट ऑफ अस, हम में से अधिकांश लोग, आई फियर मैं भयभीत हूँ, आर बॉर्न विथ प्रोसाइकली मतलब साधारण, इफिशियंट मतलब पर्याप्त, मेमोरीज मतलब याददाश्त, मतलब साधारण रूप से पर्याप्त स्मृति के साथ ही जन्म लेते हैं। If it were not so, यदि ऐसा न हो, the institution of the family मतलब जो परिवार की जो व्यवस्था है, कुड नॉट सर्वाइव, जीवित नहीं रह सकती है, in, in any great modern city मतलब किसी भी आधुनिक बड़े शहर में।